bhaiyajigadi.
जब बात आती है एक ज़बरदस्त कॉम्पैक्ट एस यू वी खरीदने की, तो उस लिस्ट में nexon का नाम शायद सबके दिमाग में सबसे पहले आ जाता है, क्योंकि इस गाड़ी ने अपनी रेपुटेशन ही मार्केट में कुछ ऐसी बना ली है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आज की इस नई वीडियो में, जहां हम Tata Nexon x M variant की बात करने वाले हैं। ये वेरिएंट जो फीचर, जो प्रैक्टिकलिटी आपको ऑफर करता है, उसके हिसाब से बहुत ही वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। सेफ्टी और प्रैक्टिकलिटी के आपको लगभग सारे फीचर्स इस वेरिएंट में मिल जाते हैं, जो आपको कॉस्ट करता है आठ लाख उनसठ हज़ार रुपये एक्स शोरूम में। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि गाड़ी अपना रोड प्रेजेंस कैसा प्रूव करती है, इसका स्टांस कैसा आता है, तो मैं कहूंगा बहुत ही ऑसम सा स्टांस आता है। जिस हिसाब से इस गाड़ी को डिज़ाइन किया गया है, जैसे इसके डायमेंशन है, जैसी ये गाड़ी दिखती है, तो वो स्टांस रोड के ऊपर बहुत ही कमाल का दिखता है, एक अच्छी रोड प्रेजेंस प्रूव करता है। ओवरऑल अगर मैं इस nexon के विड्थ की बात करूं तो अठारह सौ ग्यारह एम एम की विड्थ जो है वो आपको यहां पर मिलती है। और अगर आप इस गाड़ी की लेंथ की बात करेंगे तो उनतालीस सौ तिरानवे एम एम की लेंथ जो है वो आपको nexon से मिलती है। अगर मैं इसके लुक्स की बात करूं तो सबसे पहले अगर आप यहां इसका हेडलैम्प देखेंगे तो आपको यहां पर दोनों ही हेडलैम्प्स जो है वो हाइलोजन बेस दिए गए हैं। लो बीम के लिए प्रोजेक्टर है और हाई बीम के लिए रिफ्लेक्टर बेस मिलने वाला है। नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको कोई फॉग लैम्प नहीं मिलता, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट दी गई है, थोड़ा सा ग्लॉसी फिनिश जो है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। साइड में अगर आप आते हैं तो यहाँ आपको जो टायर साइज है वो आपको सोलह इंच का मिलेगा। इसमें आपको नॉर्मल स्टील व्हील जो है वो यहाँ पर दिए गए हैं। ऊपर ये जो आप देख रहे हैं ये सिर्फ एक प्लास्टिक के जो व्हील कवर्स हैं वो यूज किए गए हैं, बट ऊपर के वेरिएंट्स में डेफिनेटली आपको अलॉय व्हील्स मिलते हैं। आगे आपको यहाँ पर मिलती है डिस्क ब्रेक। पीछे अगर आप शिफ्ट होते हैं तो यहाँ पर नॉर्मल ड्रम ब्रेक्स जो है वो आपको दी गई हैं। और अगर मैं इसके व्हील बेस की बात करूं तो चौबीस सौ अट्ठानवे एम एम का व्हील बेस जो है वो आपको nexon में मिलता है, जो कि मारुति की ब्रेजा से सिर्फ दो एम एम कम है, जिसका अच्छा खासा इम्पैक्ट आपको जो है वो दिखता है इसके कैबिन में। एक अच्छा स्पेस और कंफर्ट डेफिनेटली ये गाड़ी आपको ऑफर करती है। और बड़ी ही प्रैक्टिकल सी ग्राउंड क्लियरेंस दो सौ नौ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो भी आपको nexon के साथ मिल जाती है। फिर अगर आप ओ आर वी एम की बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ओ आर वी एम ये बिल्कुल रगेड ब्लैक फिनिश जो है, मैट फिनिश वो आपको मिलेगी। हालांकि टर्न इंडिकेटर्स जो है वो इसी के ऊपर प्लेस दिए गए हैं। यहाँ पर जो डोर हैंडल्स हैं वो भी आपको प्रॉपर ब्लैक मिलेंगे। ये विंडो लाइन के नीचे जो आप प्रॉपर गार्निश देख रहे हैं ये प्रॉपर ब्लैक है। बी पिलर जो है वो भी ब्लैक्ड आउट है, ए पिलर जो है वो भी ब्लैक्ड आउट है। सी पिलर पर अगर आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वार्टर पैनल का ये जो एरिया है ये भी प्रॉपर ब्लैक है। ये कुछ प्लास्टिक के पार्ट्स हैं। ये जो आप ऊपर देख रहे हैं ये कुछ ऐसा यूज किया गया है जैसे रेडियम टाइप मटेरियल, तो वो चीज वहां पर प्रॉपर एक डेकोरेटेड लगती है, जिसकी वजह से गाड़ी की ओवरऑल साइड प्रोफाइल जो है वो काफी अच्छी लगती है। ऊपर आएंगे तो ये सिल्वर कलर की रूफ रेल्स मिलती है, ये बिल्कुल स्टडी है, आप इसके ऊपर अच्छा खासा वेट जो है वो डेफिनेटली डाल सकते हैं, उससे रिलेटेड डेफिनेटली आपको यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। फिर बात आती है गाड़ी की रेयर प्रोफाइल की, तो यहाँ से आप देख सकते हैं nexon की रेयर प्रोफाइल।
डेफिनेटली गाड़ी दिखती तो अच्छी है, जिस हिसाब से इसको डिज़ाइन किया गया है, जो इसका नाम दिया गया ना एक छोटा Tank, तो वो Tank वाला प्रॉपर एक डिज़ाइन जो है वो झलक आपको इसमें दिख जाती है। सबसे पहले यहाँ पर nexon की ब्रांडिंग, ऊपर टाटा का लोगो, ये थोड़ी सी ग्लॉसी फिनिश, ऊपर स्पॉइलर पर आप देखेंगे तो high mounted stop lamp, normal antenna आपको मिलता है, कोई इस वेरिएंट में आपको शार्क फिन एंटीना जो है वो नहीं दिया जाता। रेयर में कोई भी आपको वाइपर या वॉशर जो है डिफॉगर्स वगैरह नहीं दिए जाते। अगर मैं टेल लैम्प सेक्शन की बात करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टर्न इंडिकेटर जो अभी जल रहा है, रिवर्स लैंप आपको यहाँ पर दिए गए हैं, और ये जो आप देख रहे हैं ये जो शेप है ये प्रॉपर आपके स्टॉप लैंप के तौर पर काम करेगी। इधर आप देख रहे हैं तो ये रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं, साइड में थोड़ी सी ग्लॉसी फिनिश जो है वो भी है, इसके ऊपर ट्राई एरो बीम्स जो स्टाइल है वो यहाँ पर कंटिन्यू रखा गया है। वही चीज़ आपको रेयर बम्पर के ऊपर भी पीछे देखने के लिए मिल जाती है, लेकिन इसके रेयर बम्पर पर आपको केवल दो ही जो रेयर पार्किंग सेंसर्स हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। नीचे अगर आप अंडर बॉडी देखेंगे ये इसका प्रॉपर एग्जॉस्ट टेल पाइप है, और अगर आप इधर देख रहे हैं तो आपको प्रॉपर जो इस गाड़ी की सस्पेंशन वगैरह है वो सब कुछ विजिबल हो जाएंगे। ग्राउंड क्लियरेंस का सही पता आपको यहाँ से भी लग जाएगा। अब अगर मैं बूट को खोलने की बात करूं तो देखिए इस वेरिएंट में आपको यहाँ पर कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन या सेंसर वगैरह जो है वो नहीं दिया गया। बूट को खोलने के लिए आपको आना पड़ेगा इधर। यहाँ पर जब आप आएंगे तो यहाँ आपको जो है इस बूट को रिलीज करने के लिए आपको एक पावर स्विच दिया गया है जिससे आप अपनी बूट को ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप इसका बूट खोल देंगे तो आप देख सकते हैं इस वेरिएंट में आपको कोई पार्सल ट्रे नहीं मिलती। लेकिन अगर मैं इस बूट स्पेस की बात करूं तो साढ़े तीन सौ लीटर का बूट स्पेस जो है वो आपको यहां पर मिल जाता है, जो कि काफ़ी प्रैक्टिकल है। यहां पर आपको लगेज लोडिंग लैंप जो है वो भी मिलेगा। यूटिलिटी हुक आपको तीन के जी इधर, तीन के जी इधर यहाँ पर दिया गया है। इधर भी आप देखेंगे तो यूटिलिटी हुक आपको दोनों साइड इधर भी तीन तीन के जी का दिया गया है। यहाँ पर आपको प्रॉपर यहाँ देख सकते हैं टायर मोबिलिटी किट जो है वो आपको टाटा की इस गाड़ी के साथ मिलती है, फर्स्ट एड किट मिलती है, सेफ्टी हैजार्ड ट्रायंगल मिलता है। और ये है स्पेयर व्हील, ये भी सेम साइज का है, सोलह इंचेस का टूल किट भी आपकी यहीं प्लेस्ड है और नॉर्मल स्टील व्हील जो है वही आपको यहाँ पर मिलेगा। अगर आप ऊपर देख रहे हैं तो ये टेलगेट का जो प्रॉपर एरिया है यहाँ पर भी ये सब चीज़ें कवर्ड की गई हैं। ग्रैब हैंडल आपको प्रॉपर मिलेगा ताकि आप इजीली जो है वो इसको आप क्लोज कर पाएँ। अभी भी ये बंद हुआ नहीं है, तो अब ये प्रॉपर जो है वो बंद हो गया। इस साइड अगर आप आएंगे तो सेम वैसा ही सब कुछ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आपको मिलती है इसकी फ्यूल फिलिंग लिड, और अगर मैं इसकी कैपेसिटी की बात करूँ तो चवालीस लीटर की कैपेसिटी, चौवालीस लीटर की जो कैपेसिटी है वो आपको इसमें मिल जाती है। तो यहाँ पर आप दोबारा एक बार इसकी रेयर प्रोफाइल जो है वो देख सकते हैं। अब चलते हैं गाड़ी के इंटीरियर में, और इंटीरियर में गाड़ी आपको क्या कुछ ऑफर करती है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए गाड़ी का जो ओवरऑल कैबिन है वो कैसा लगता है। ओवरऑल काफ़ी सुपीरियर सा जो लुक है वो डेफिनेटली इसके कैबिन से आपको मिल जाता है। प्रॉपर ब्लैक, थोड़ा सा यहाँ पर आपको ग्लॉसी सिल्वर सैटिन फिनिश के साथ जो है वो देखने के लिए मिलेगा। कहीं पर आपको ग्लॉसी फिनिश जो है वो भी देखने के लिए मिल जाएगी। थोड़ा बहुत आपको क्रोम के टचअप जो है वो भी देखने के लिए मिलेंगे। ओवरऑल कैबिन जो है वो काफ़ी अच्छा दिखाई देता है, नो डाउट।
सबसे पहले डोर पैड से शुरू करते हैं। ड्राइवर साइड अगर आप यहाँ पर डोर पैड पर देखेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉपर आपको चारों ही पावर विंडो के कंट्रोल जो है वो मिलेंगे। यहाँ पर आप चाइल्ड सेफ्टी लॉक जो है वो भी आप कर सकते हैं। ये भी आपको प्रॉपर सिल्वर जो ग्लॉसी फिनिश है वो यहाँ पर भी देखने के लिए मिलेगी। स्पीकर की प्लेसमेंट, अम्ब्रेला होल्डर, प्रॉपर आपके पास एक बड़ा सा मैप पॉकेट है, बॉटल होल्डर है। यहाँ आपको रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं एज सेफ्टी पर्पस के लिए। जब भी आपकी गाड़ी अगर हाईवे वगैरह पर होती है और आप डोर खोलते हैं तो पीछे से आती हुई गाड़ियों को ऑलमोस्ट पता लगता है कि आपकी गाड़ी का दरवाजा खुला हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं और लीवर आपको बिल्कुल ब्लैक फिनिश के साथ दिया गया है। ओ आर वी एम के कंट्रोल आपको यहाँ पर मिलेंगे, आप इसे इलेक्ट्रिकली एडजस्ट भी कर सकते हैं और फोल्ड भी जो है वो आप इसे कर पाएंगे। ट्विटर की प्लेसमेंट जो है वो आपको यहाँ पर मिलेगी। सीट्स की अगर मैं बात करूंगा तो सीट्स जो है वो प्रॉपर फैब्रिक अपॉल्स्ट्री के साथ ही आपको यहाँ पर दी गई है और इसमें आपका कोई भी हाइट एडजस्टमेंट जो है वो इस वेरिएंट में आपको नहीं दिया जाता। लेकिन जिस क्वालिटी की सीट्स आपको यहाँ पर दी गई है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। काफ़ी अच्छा खासा फैब्रिक इसमें यूज़ है, काफ़ी कुशनी सीट्स हैं, अच्छा खासा आपको सपोर्ट भी देती हैं। साइड सपोर्ट जो है वो काफ़ी अच्छा है, हेडरेस्ट जो है वो ओवरऑल काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको मिल जाता है। बैठने में कितनी कंफर्टेबल है डेफिनेटली हम उसकी भी बात करेंगे। तो यहाँ से अब आप देख लीजिए, मेरी हाइट है पाँच फुट आठ इंच। उसके बाद आप देखिए मेरे को काफ़ी बढ़िया अंडर थाई सपोर्ट जो है वो डेफिनेटली यहाँ से मिलता है। साइड से भी सीट्स मेरे को प्रॉपर होल्ड कर कर रखती हैं, तो काफ़ी ईजिली जो है वो मैं इस गाड़ी में बैठ पाऊंगा और लंबी जितनी मर्जी मैं गाड़ी चला लूँ मुझे कुछ ज़्यादा इसमें अनकंफर्टेबल फील डेफिनेटली नहीं होने वाला। और इस सेगमेंट में स्विच करने का मेन रीज़न भी यही होता है कि हम ये चाहते हैं कि प्रॉपर कंफर्ट हमारे को मिले। एक बार इसका इग्निशन भी मैं यहाँ से ऑन करता हूँ और अब आप देखिए कि ओवरऑल जो है सामने आपको जो क्लस्टर मिलता है, पहले ये सब चीज़ें जो है वो मेरे को बंद करनी पड़ेंगी। अब आप देखिए जो इसका डिजिटल क्लस्टर आप सामने देख रहे हैं काफ़ी अच्छा लगता है, बहुत इजी टू अंडरस्टैंड है, ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। इधर आपको डिजिटल टैकोमीटर जो है वो मिलेगा, इधर फ्यूल गेज, ऊपर कूलेंट टेम्परेचर, इधर आपको स्पीडोमीटर जो है वो दिया गया है। यहाँ से आप इन चीज़ों को एडजस्ट भी कर सकते हैं अगर आपने इसका टाइम वगैरह सेट करना है तो। और यहाँ से अगर आप देखेंगे तो नीचे जो आपकी ट्रिप ए, ट्रिप बी, अभी आपका फ्यूल कितना है, एवरेज गाड़ी आपको क्या दे रही है, डिस्टेंस टू एम्प्टी क्या है, तो वो सारी चीज़ें जो है वो आपको वहां से विजिबल हो जाएंगी, जो कि ऑलमोस्ट काफ़ी अच्छा इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको मिल जाता है। इधर आपको वाइपर से रिलेटेड कंट्रोल्स देखने के लिए मिलेंगे और इधर आपको हेडलैम्प और साथ ही टर्न इंडिकेटर से रिलेटेड कंट्रोल जो है वो देखने के लिए मिलेंगे। कोई ऑटो हेडलैम्प वैसा फीचर जो है वो आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलता। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे थोड़ा बहुत क्रोम का जो यूज किया गया है क्लस्टर पर, देखने में ओवरऑल काफी इंप्रेसिव अच्छा सा जो लुक है वो आपको मिल जाता है। अब अगर मैं बात करूंगा स्टीयरिंग व्हील की, तो इस वेरिएंट में आपको स्टीयरिंग व्हील लेदर रैप नहीं मिलता, लेकिन फ्लैट बॉटम है और एडजस्टमेंट के लिए भी आपको सिर्फ जो है इसमें टिल्ट एडजस्टमेंट मिलेगा, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट जो है वो आपको यहां पर नहीं दिया जाता। ये प्रॉपर ग्लॉसी फिनिश तो दी गई है, लेकिन इसके ऊपर कोई कंट्रोल्स नहीं है, ना ही आप यहां से कोई इस क्लस्टर को इंसर्ट कर सकते हैं, ना ही आप यहां से म्यूजिक सिस्टम को जो है वो आप ऑपरेट कर सकते हैं।
म्यूजिक सिस्टम के जो कंट्रोल्स हैं वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं। ट्रैक आपने आगे या पीछे करना है, डायरेक्ट आप होम में अगर जाना चाहते हैं तो, अगर आपने ब्लूटूथ वगैरह कनेक्ट करना है उसके लिए भी शॉर्टकट है, बैक जाने के लिए भी शॉर्टकट है। और डिस्प्ले यहाँ पर ये बिल्कुल छोटू सा जो डिस्प्ले है वो आपको देखने के लिए मिलेगा, जहां पर आप इसको थोड़ा बहुत सेटअप अपने हिसाब से कर सकते हैं। कोई भी आपका अगर डिवाइस वगैरह आपने ब्लूटूथ में पेयर करना है तो आप वो कर सकते हैं। तो ये बेसिक जो छोटी मोटी सेटिंग्स हैं वो आपको यहाँ पर डेफिनेटली दी गई हैं। तो अभी ये मेरे फोन से जैसे कनेक्ट हो गया है तो अच्छा खासा इसमें जो साउंड की क्वालिटी है, जिस हिसाब से ये आपको ऑफर करता है साउंड क्वालिटी, तो वो क्वालिटी भी काफ़ी डिसेंट है। अगर आप बहुत ज़्यादा म्यूजिक के शौकीन नहीं है तो आपको अपग्रेड वगैरह इसमें नहीं करवाना पड़ेगा। ऊपर आप ये देख सकते हैं जिस हिसाब से यहाँ पर टेक्सचर दिया गया है डैशबोर्ड पर, यहाँ पर ये ग्लॉसी फिनिश दिया गया है, तो ओवरऑल कॉम्बिनेशन जो है वो बिल्कुल अच्छा लगता है। उससे रिलेटेड कोई भी दिक्कत आपको नहीं फील होगी। एसी वेंट सेंटर के कुछ इस तरीके से दिए गए हैं, थोड़ा बहुत क्रोम आपको मिलेगा, हैजार्ड लैम्प का स्विच जो है वो आपको यहाँ पर दिया गया है। ये जो आप रोटर डायल्स देख रहे हैं ये वॉल्यूम को कम बढ़ करने के लिए यहाँ पर दिए गए हैं, और इधर से आपके एफ एम वगैरह या किसी चीज की ट्यूनिंग के लिए, सेटिंग के लिए वो दिया गया है। यहाँ पर नीचे जो है आपको ऑटो एसी का फीचर नहीं मिलता, बट क्लाइमेट कंट्रोल के बाकी जो कंट्रोल्स हैं वो आपको यहाँ पर मिलेंगे। आपको वेंटिलेशन कैसा रखना है वो आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, फ्लो आपको कितना रखना है वो आप कंट्रोल कर सकते हैं, टेम्परेचर जो आप कंट्रोल कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं तो ये सुपर कूलिंग है, अगर आप इसे एक्टिवेट करते हैं तो आपका एसी जो है वो सुपर स्पीड में कूलिंग करना स्टार्ट कर देगा। नीचे ये जो आप देख रहे हैं सब डमी बटन्स हैं, एज ऑफ खाली यहाँ पर ये लुक के लिए लगाए गए हैं। बस ये जो आप बटन देख रहे हैं ये आपके ट्रंक यानी टेल गेट जो है उसको रिलीज करने के लिए यहाँ पर दिया गया है। ये सारी जो आप देख रहे हैं प्रॉपर ग्लॉसी फिनिश आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन जो है वो आपको यहाँ पर मिलता है। और इधर अगर आप देखेंगे तो एक ही रोटर डायल आपको मिलेगा जिसमें आपको तीन मोड्स दिए गए हैं, सिटी, इको और स्पोर्ट्स। जब भी आप इसको यूज करेंगे, फॉर एग्जाम्पल अभी ये सिटी में है, अब मैंने इसको इको में किया तो आपको यहाँ पर इको जो है वो मेंशन हुआ मिलेगा, सिटी में करूंगा तो सिटी आपको मेंशन हुआ हुआ मिलेगा, और अगर मैं इसको स्पोर्ट्स मोड में डालूंगा तो आपको स्पोर्ट्स जो है वो यहाँ पर मेंशन हुआ मिलेगा। डेफिनेटली गाड़ी का जो परफॉर्मेंस है उसमें भी आपको फर्क जो है वो दिखता है। यहाँ पर अगर अब नीचे बात करूं तो आपको एक ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट, एक यू एस बी पोर्ट जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, दो कप होल्डर्स आपको यहाँ पर मिलेंगे, थोड़ा स्पेस आपके पास यहाँ पर रहने वाला है। कोई आर्मरेस्ट आपको पर्टिकुलर नहीं मिलता, बट यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो ये प्लास्टिक पार्ट है, सब हार्ड है, कोई सॉफ्ट टच नहीं है, लेकिन यहाँ पर भी आप अपना हाथ रखकर इजीली काम चला सकते हैं, नो डाउट। यहाँ पर आपको जो है इसकी पार्किंग ब्रेक जो है वो आपको देखने के लिए मिलेगी। फिर अगर इंटीरियर में स्टोरेज की बात करूंगा तो एक काफी बड़े साइज का ग्लव बॉक्स जो है वो आपके पास है। यहाँ पर हालांकि कोई भी एल्यूमिनेशन या फिर आपको कूलिंग जो सिस्टम है वो यहाँ पर नहीं दिया गया, लेकिन दो कप होल्डर छोटे छोटे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। प्रॉपर अपना विजिटिंग कार्ड वगैरह रखने के लिए आपके पास स्पेस है, पेन के लिए स्पेस है, तो बड़ा ही प्रैक्टिकल सा जो है यहाँ पर आपको ग्लव बॉक्स जो है वो डिजाइन यहाँ पर डेफिनेटली किया गया है। ऊपर अगर आप आते हैं तो वैनिटी मिरर जो है वो आपको यहाँ पर इस वाइजर के ऊपर मिलेगा, लेकिन ड्राइवर साइड में आपको सिर्फ टिकट होल्डर दिया गया है, कोई वैनिटी मिरर नहीं दिया गया। नॉर्मल I R V M है। और कैबिन लाइट की अगर मैं बात करूंगा तो आप देख सकते हैं ये एल ई डी बेस है, बहुत अच्छा ब्राइटनेस तो नहीं है लेकिन फिर भी काफी बढ़िया है और अच्छे से आपका काम जरूर चला देगा। थोड़ा स्पेस आपके पास यहाँ पर रहने वाला है, ये आपके माइक है, अगर आप कोई भी वॉइस कमांड वगैरह उस चीज से रिलेटेड आपको यहाँ पर थोड़ा स्पेस मिलेगा। सीट बेल्ट की अगर आप देखेंगे तो ये हाइट आप एडजस्ट नहीं कर सकते, फिक्स्ड रखी गई है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो फोल्डेबल जो आपके रूफटॉप के ग्रैब हैंडल्स हैं वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। सीट्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दी कि अच्छी सीट्स आपको डेफिनेटली यहाँ पर दी गई हैं, तो सीट्स में रिलेटेड आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ना ही आपको किसी भी प्रकार से कंफर्ट से कोई भी कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। नीचे भी अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा स्पेस है, प्रॉपर डेड पेडल है आपके पास। यहाँ पर भी आपके पास काफ़ी अच्छा स्पेस जो है वो रहने वाला है, उससे रिलेटेड भी कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। अब एक बार मैं इस सीट को जरा एडजस्ट करता हूँ अपनी ड्राइविंग पोजीशन के हिसाब से, तो यहाँ से आप देख सकते हैं एक अच्छी विजिबिलिटी जो है वो मुझे मिलेगी। हालांकि इस गाड़ी का जिस हिसाब से डिजाइन है, ए पिलर बहुत ही वाइड है, बहुत चौड़ा है, लेकिन आपकी विजिबिलिटी को ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट ये करता नहीं है, तो बहुत ईजिली अच्छी खासी विजिबिलिटी भी आपको यहाँ पर मिल जाती है, नो डाउट। अब एक बार चलते हैं जरा इस गाड़ी की सेकंड रो में, और वहाँ पर ये गाड़ी कितनी प्रैक्टिकल बनती है वो डेफिनेटली मैं आपको ज़रूर बता दूंगा। अब आप यहाँ से देखिए कि आपको यहाँ का कैबिन जो है वो कैसा मिलता है, रेयर सीट जो है इसकी वो कैसी मिलती है। सबसे पहले सीट्स देखने में अच्छी लगती है, कैबिन देखने में ओवरऑल काफ़ी नीट लगता है, अच्छा लगता है, उससे रिलेटेड कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे डोर पैड्स तो काफ़ी सही है, स्पीकर की प्लेसमेंट, ट्विटर की प्लेसमेंट, यहाँ आपको बॉटल होल्डर, थोड़ा एक्स्ट्रा स्पेस, दरवाज़ा बंद करने के लिए आपको एक प्रॉपर स्पेस, सब हार्ड प्लास्टिक है, कहीं भी आपको यहाँ पर जो है वो सॉफ्ट टच नहीं दिया गया। पावर विंडो का कंट्रोल, पीछे भी आपको जो डोर लीवर्स हैं वो बिल्कुल ब्लैक फिनिश के साथ हैं, ये चाइल्ड सेफ्टी लॉक जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। अब आते हैं जरा इस पर एक बार इसके इंटीरियर में, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे कि पीछे बैठ के आपको स्पेस कैसा मिलता है, तो मैं आपको डेफिनेटली एक बात कहना चाहता हूँ कि आपको स्पेस यहाँ पर अल्टीमेट मिलता है। बड़ी अच्छी सीट्स मेरे को डेफिनेटली पर्सनली ये फील होती हैं। हालांकि जो सेंटर पैसेंजर होगा उसको थोड़ा सा ज़रूर दिक्कत होगी, क्यों? क्योंकि ये हम्प जो है ये भी बड़ा है, छोटा हम्प नहीं है। दूसरी चीज़ यहाँ पर ये जो सीट्स हैं ये साइड से थोड़ी सी आगे को बढ़ी हुई हैं, लेकिन सेंटर में ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर अगर सेंटर में आप किसी बच्चे को बिठाएंगे तो वो बहुत कंफर्टेबली बैठ लेगा, लेकिन एडल्ट के लिए थोड़ा बहुत मुश्किल डेफिनेटली हो सकता है। लेकिन पीछे तीन लोगों के बैठने के हिसाब से जगह काफ़ी है, जगह में आपको फिलहाल ऐसी कोई दिक्कत जो है वो डेफिनेटली फेस नहीं करनी पड़ेगी। सीट्स बहुत ही कुशनी है, बहुत आरामदायक सीट्स जो है वो आपको यहाँ पर मिलती हैं, अच्छा अंडर थाई सपोर्ट जो है वो आपको यहाँ पर मिलता है। उसके बाद नी रूम आप यहाँ पर देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा नी रूम है, सीट में भी थोड़ा सा स्कूप है तो वो भी आपको एक एडवांटेज मिलता है। दूसरा आपको यहाँ पर लेग रूम जो है वो काफ़ी बढ़िया मिलेगा, उससे रिलेटेड कोई दिक्कत नहीं। इस वेरिएंट में आप क्या मिस करेंगे, पीछे कोई आपको एसी वेंट्स नहीं मिलते, लेकिन यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा स्पेस जो है वो मिल जाएगा। लेकिन कोई चार्जर वगैरह अगर यहाँ पर दिया होता या ट्वेल्व वोल्ट का कोई पावर सॉकेट होता तो वो ज़्यादा बेटर होता, ताकि बंदा यहाँ पर डिवाइस को चार्ज भी कर ले। ये स्पेस तो दिया है लेकिन कोई चार्जर वगैरह जो है वो आपको पीछे नहीं मिलने वाला है।
उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये जो हेडरेस्ट है ये फिक्स्ड है, सेंटर में कोई हेडरेस्ट आपको मिलेगा नहीं, आर्मरेस्ट इस वेरिएंट में आपको मिलता नहीं है, सीट बेल्ट्स आपको मिलेगी। सेंटर पैसेंजर के लिए जो आपको सीट बेल्ट मिलेगी वो नॉर्मल लैप बेल्ट जो है वो आपको दी गई है, प्रॉपर थ्री पॉइंटेड नहीं है। लेकिन आइसोफिक्स सीट्स के जो माउंट है वो डेफिनेटली आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे, चाइल्ड सेफ्टी सीट्स जो है वो आपको मिलेंगी। इधर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी फोल्डेबल हैंडल्स हैं, हुक्स के साथ आपको दिए गए हैं, हुक आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर भी दी गई है। तो कुछ चीज़ों में तो टाटा ने डेफिनेटली प्रैक्टिकलिटी के मामले में तो काफ़ी सोच समझ कर काम करा है, लेकिन जहां पर अभी भी और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है वो थोड़ा सा है फिट एंड फिनिश। गाड़ियां बिल्ड क्वालिटी के मामले में तो भाई किसी को अपने आगे नहीं टिकने देती, ये आपको मुझे हम सबको पता है, बट फिट एंड फिनिश में डेफिनेटली अभी और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। चलिए अब मैं आपको लेकर चलता हूं, जरा एक बार इसके इंजन की बात करते हैं। तो ये है, आप देख सकते हैं tata nexon का इंजन बे। यहाँ पर आपको वन पॉइंट टू लीटर का टर्बोचार्ज रेवाट्रॉन इंजन मिलता है, जो कि एक थ्री सिलेंडर इंजन है, जो जनरेट करता है एक सौ अट्ठारह बी एच पी की पावर और एक सौ सत्तर न्यूटन मीटर का टॉर्क। अगर यहाँ पर आप हुड में देखेंगे तो यहाँ पर प्रॉपर जो इंसुलेशन है वो डेफिनेटली यूज़ किया गया है और इसमें आपको एक पक्का जो अच्छा खासा वेट है वो डेफिनेटली यहाँ पर फील होता है। प्लेसमेंट्स की अगर आप बात करेंगे तो ओवरऑल सारी प्लेसमेंट्स आपको यहाँ पर नीट ही दिखेंगी, ऐसा कुछ हॉच पॉच या फिर वायरिंग वगैरह आपको बिखरी हुई बिल्कुल नहीं दिखती है। नीचे अगर आप देखेंगे तो आपको प्रॉपर फ्लोर जो है वो डेफिनेटली नज़र में आ जाएगी। तो कोई भी यहाँ पर इंजन प्रोटेक्शन गार्ड जो है अंडर बॉडी कवर्स वो यहाँ पर यूज़ नहीं किए गए हैं। अब अगर आप इसे बंद करते हैं तो ये हो चाहे इसकी ट्रंक हो, तो इतना वेट है इसमें कि आपको अच्छे से ही उसको बंद करना पड़ता है। नॉर्मल बाकी गाड़ियों की तरह अगर आप उसे हल्के हाथ से छोड़ दें तो वो चीज़ें क्लोज जल्दी होती नहीं है। तो ओवरऑल गाड़ी की अगर प्रैक्टिकलिटी की बात करी जाए तो बहुत ही शानदार प्रैक्टिकलिटी डेफिनेटली आपको ऑफर करती है। और इस सेगमेंट में चाहे आप हुंडई की वेन्यू की बात करिए, सोनेट की बात करिए, ब्रेजा की बात करिए, X U V three hundred double O की बात करिए, ये गाड़ी डेफिनेटली एनकैप में सेफ्टी रेटिंग में फाइव स्टार रेटेड है। बहुत ही प्रैक्टिकल गाड़ी हो जाती है, काफ़ी अच्छा व्हील बेस है, काफ़ी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस है। अगर मैं इंजन के परफॉर्मेंस की बात करूँ, बढ़िया परफॉर्म करता है। हालांकि थ्री सिलेंडर इंजन है, उसकी वजह से थोड़ा बहुत आवाज़ जो है वो बिल्कुल थोड़ा ज़्यादा जरूर करता है, लेकिन जो परफॉर्मेंस आपको जनरेट करके देता है वो काफ़ी अच्छा है। बात अगर रिलायबिलिटी की आ जाए तो टाटा ने इस चीज़ के ऊपर बहुत शानदार काम किया है। अभी अगर सबसे ज़्यादा गाड़ी किसी कंपनी की बिक रही है, जिस कंपनी ने अभी अपने आप को बहुत अच्छे इंप्रूवमेंट के लेवल को टच किया है, तो वो एक टाटा ही है। चाहे आप nexon की बात करिए, चाहे आप पंच की बात करिए, या फिर आप हैरियर, या फिर आप प्रॉपर प्रीमियम रेंज में चले जाइए सफारी की भी, तो भी हर चीज़ में आपको इंप्रूवमेंट डेफिनेटली दिखेगा। यहाँ पर आपको सारी चीज़ें जो है वो एकदम ए वन क्लास, जिसको हम कहते हैं ना पैसा वसूल, वो चीज़ आपको मिलती है। चाहे आप सीट्स की बात करिए, जिस हिसाब से आपको कंफर्ट मिलता है आप उसकी बात करिए, सेफ्टी फीचर्स की बात करिए, सेफ्टी फीचर में भी आपको इस गाड़ी में A B S with E B D जो है वो मिल जाता है, ब्रेक असिस्ट मिल जाता है, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम जो है वो मिल जाता है, दो एयरबैग इस वेरिएंट में आपको मिलते हैं, टॉप में आप डेफिनेटली जाएंगे तो छः भी मिलते हैं। तो ये है tata nexon, जो एक perfect compact S U V definitely बन जाती है, प्रूव करती है अपने आप को कि मैं अपने आप में एक परफेक्ट कॉम्पैक्ट एस यू वी हूं।
और बहुत ही सेफ भी हूँ, बहुत ही सिक्योर भी हूँ। तो ओवरऑल इस वीडियो को दोस्तों यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। बहुत जल्द मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में। धन्यवाद।